हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे इस यूट्यूब चैनल में। और फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम लोग बनाएंगे एक टोस्ट टोस्टर जिसकी हेल्प से हम लोग कोई मैसेज दे सकते हैं अपने वेबसाइट पे। तो ये फ्रेंड्स वेब रिलेटेड कंटेंट है, दैट इसमें हम लोग एक छोटा सा कंपोनेंट सीखने वाले हैं कि कैसे हम लोग एक टोस्ट क्रिएट कर सकते हैं, जो मैं स्क्रीन पर आपको दिखाना चाहूँगा। यहाँ पे एक बटन है सिंपल है क्लिक मी, आप कोई भी बटन पे लगा सकते हो ये जो टोस्ट हम लोग बनाने वाले हैं। और ये सिंपल जो बटन है ये हमारे बूटस्ट्रैप की बटन है। तो बूटस्ट्रैप की बटन यहाँ पे मैंने यूज़ कर लिया क्योंकि मैं नहीं चाहता हूँ डिज़ाइनिंग करना बटन की, हालांकि जो मैं सीखना सिखाना चाहता हूँ उस चीज़ पे ज़्यादा फोकस करना चाह रहा हूँ। तो ये बटन आप खुद से भी डिज़ाइन कर सकते हो या बूटस्ट्रैप यूज़ कर लो या मटेरियलाइज CSS यूज़ कर लो, it's totally up to you. तो जैसे आप क्लिक करोगे तो यहाँ पे एक मैसेज आ रहा है, this is toast created by Durgesh. फिर से क्लिक किया और ये टोस्ट थोड़ी देर बाद क्या हो जा रहा है, ये अपने आप से डिसअपियर हो जा रहा है। तो ऐसे करके हम लोग को जब कोई वेबसाइट बनाते हैं तो ऐसे करके बहुत सारे मैसेजेस हमको देने होते हैं। चाहे आप कोई ई कॉमर्स से रिलेटेड वेबसाइट बना रहे हो या फिर आप कोई भी वेबसाइट बना रहे हो, कोई मैसेज देना हुआ जो मैसेज आपको स्क्रीन पे यूजर को डिस्टर्ब ना करे। जैसे जैसे मान लो आप अगर जैसे ये मैसेज दे रहे हो तो स्क्रीन पे अगर आप दे दे किसी स्वीट अलर्ट या किसी थर्ड पार्टी की लाइब्रेरी की वजह से दोगे तो ये यूज़र को डिस्टर्ब कर सकता है। तो हम लोग खुद का कंपोनेंट बनाना चाहते हैं। हालांकि ऐसा बहुत सारे प्लगइन्स आपको मिल जाएंगे जिसकी हेल्प से आप टोस्ट यूज़ कर सकते हो उन लोग का, बट हम यहाँ पे छोटा सा कोड लिख के खुद से ये टोस्ट मैसेज बनाना चाह रहे हैं। और अगर आपको कंपोनेंट्स को अच्छे से सीखना है तो आपको भी ये सारे कंपोनेंट्स आने चाहिए। तो देखते हैं, चलते हैं कैसे ये टोस्ट को क्रिएट करना है। तो हम लोग क्या करेंगे, सिंपली हम आ जाएंगे विजुअल स्टूडियो कोड पे और यहाँ पे एक फाइल बनाएंगे। सिंपली राइट क्लिक करेंगे और न्यू फाइल पे क्लिक करेंगे और इसका नाम दे देंगे toast dot H T M L. और फाइल में मैं कुछ कोड लिखूंगा और कोड लिखने के लिए सबसे पहले आपको क्या करना पड़ेगा, html का कोड लिखना पड़ेगा, बेसिक जो html कोड है। तो सिंपली आप क्या करोगे, html colon five लिख के एंटर कर दोगे तो आप देखोगे सिंपल html आ गया, हेड आ गया, मेटा टैग्स आ गए और टाइटल आ गया और यहाँ पे हमारी बॉडी आ गई। टाइटल को मैं चेंज कर देता हूँ, मैं लिख देता हूँ टोस्ट ट्यूटोरियल, टोस्ट ट्यूटोरियल और बॉडी में एक मैसेज देता हूँ। ये मैसेज सिंपली इसीलिए है जिससे कि हम लोग क्या कर पाए, हम लोग टेस्ट कर पाए कि ये वाला जो पेज है चल रहा है कि नहीं चल रहा है। सिंपली आप, मैं यहाँ पे हेडिंग दूंगा, मैं लिख दूंगा टोस्ट ट्यूटोरियल, ठीक है। और सिंपली राइट क्लिक करेंगे और यहाँ पे एक ऑप्शन है ओपन विद लाइव सर्वर। तो आपको लाइव सर्वर का प्लगइन सबसे पहले इंस्टॉल करना पड़ेगा, जो कि आप यहाँ से इंस्टॉल कर सकते हो जाकर के, इस पर क्लिक करके इंस्टॉल कर सकते हो, यहाँ पे सर्च कर सकते हो लाइव सर्वर। ये बहुत सारे ट्यूटोरियल मैं आपको बता चुका हूँ, तो आप इस चीज़ को कर लोगे। मैं इतना एक्सपेक्ट कर रहा हूँ कि आपने ये सारी चीज़ें कर ली हैं। अब बात करते हैं कि ये टोस्ट कैसे क्रिएट करेंगे। तो सबसे पहले बटन को क्रिएट करने के लिए हम लोग बूटस्ट्रैप लगाएंगे अपने पेज में। तो हम लोग आ जाएंगे और यहाँ पे गूगल पे सर्च करेंगे बूटस्ट्रैप फॉर CDN, ठीक है। इतना आप काम कर लो, या आप बूटस्ट्रैप नहीं भी लगाओगे तब भी ये बूटस्ट्रैप सिर्फ और सिर्फ बटन को क्रिएट करने के लिए है, दैट्स इट. तो बाद में लगा लेंगे, इतना कोई इमरजेंसी इसकी नहीं, इसकी जरूरत नहीं है। तो हम लोग यहाँ पे आ जाएंगे और सिंपली हम क्या करेंगे, एक डिव बनाएंगे, एक डिव बनाएंगे और इसकी क्लास या इसकी आईडी दे देते हैं, क्योंकि एक पेज में एक ही हम लोग टोस्ट रखना चाह रहे हैं, ठीक है, क्योंकि जितने पेजेस होंगे उतने आप टोस्ट अलग अलग यूज कर पाओगे, ठीक है। यहाँ पे हम इसका नाम दे देते हैं टोस्ट। इसकी आईडी बेसिकली मैंने टोस्ट दी और इसके अंदर कुछ टेक्स्ट दे देते हैं। सपोज मैंने दे दिया this is our custom text. अब अगर मैं सेव करूं तो आप देखोगे, आप देखोगे यहाँ पे this is your custom text आ गया। ये बेसिकली टोस्ट का, इसी को हम लोग css यूज करके टोस्ट क्रिएट करेंगे। तो यहाँ पे मैं लिख देता हूं this is our custom toast text, ठीक है। अब ध्यान से देखो, इस आईडी पे मैं कुछ css यूज करने जा रहा हूं, तो मैं सिंपली क्या करूंगा, इस आईडी को टारगेट करूंगा अपने हेड सेक्शन के अंदर से, यहां से। तो सिंपली मैं लगाऊंगा स्टाइल टैग और यहां पे आईडी को टारगेट करने के लिए आप लिखोगे हैज, हैज के बाद आपको आईडी, तो हम लिख देंगे टोस्ट, सिंपल। अब हम क्या करेंगे, इसी टोस्ट पे कुछ css अप्लाई करेंगे। कौन कौन से css हैं, सबसे पहले इसकी विजिबिलिटी ऑफ करनी है, तो मैं क्या करूंगा, यहाँ पे विजिबिलिटी को हिडन कर दूंगा। अब आपका टोस्ट बाय डिफॉल्ट तो नहीं दिखेगा क्योंकि विजिबिलिटी क्या हो गई, इसकी हाइड हो गई, सिंपल सी बात है। तो हम लोग क्या करते हैं, सिंपली अभी फिलहाल इस वाली प्रॉपर्टी को मतलब पेंडिंग में रख देते हैं, सबसे लास्ट में ये प्रॉपर्टी यूज करेंगे, जिससे कि जो भी चीजें होती जाएं मुझे दिखती भी जाएं, ठीक है। तो सबसे पहले चीजें हम आ जाते हैं और देखते हैं हमें क्या करना है। हमें अपने इसकी विड्थ फिक्स करनी है। अब वो आपकी मर्जी कितना रखना चाह रहे हो। सपोज हमें यहाँ पे मिनिमम विड्थ, कम से कम आपकी विड्थ जो मैं रखना चाह रहा हूँ, कम से कम, ज्यादा से ज्यादा तो कितनी भी हो सकती है, वो मैं रखना चाह रहा हूँ 300 पिक्सल, ठीक है, मिनिमम विड्थ हो गई। उसके बाद अब ध्यान से देखिए, मैं इसको सबसे नीचे ले जाने के लिए मैं क्या करूंगा, मैं पोजीशन क्या कर देता हूं, रिलेटिव नहीं फिक्स कर देता हूं, फिक्स पोजीशन फिक्स्ड। अब ध्यान से देखिए और भी कुछ चीजें करता हूं, पोजीशन फिक्स्ड, और यहां पे बॉटम वाली इसकी साइड जो है, बॉटम वाली साइड या बॉटम, हाँ बॉटम वाली साइड को क्या कर देता हूं, 30 पिक्सल, 30 पिक्सल। तो ये होगा क्या, ध्यान से देखिए, ये एकदम नीचे आ गया। अब मुझे इसको सेंटर पे लाना है, तो बस ध्यान से देखिए, करते जाइए क्या करेंगे, ठीक है। तो मैं क्या करूंगा, यहाँ पे मैं लेफ्ट को क्या करूंगा, लेफ्ट को 50% इधर से इधर को शिफ्ट करूंगा, तो यहाँ पे लिखूंगा लेफ्ट 50%, ठीक है। आप देखोगे ये यहाँ पे आ गया, परफेक्ट है। अब देखोगे इसको हल्का सा मैं इधर शिफ्ट करूंगा, ध्यान से देखिए कैसे आएगा। तो मैं क्या करूंगा, देखिए देखिए इसका आधा क्या, इसका आधा कितना होता है, इसकी विड्थ क्या है 300 है, तो इसका आधा मतलब 150। तो मैं क्या करूंगा, मतलब इसकी विड्थ, ये वाली जो विड्थ है ये 300 है, तो मैं क्या करूंगा इसका हाफ इसको लेफ्ट में मूव करूंगा। तो देखिए कैसे करूंगा, मैं यहां पे लिखूंगा मार्जिन लेफ्ट, मार्जिन लेफ्ट और माइनस वन फिफ्टी पिक्सल, ठीक है, सेव कर दूंगा। तो आप देखोगे ये इधर 150 पिक्सल इस तरफ को आ गया, हल्का हल्का सा ये ज्यादा हो गया, तो ध्यान से देखिए इसको हल्का सा और कम कर दीजिए, 125 कर दीजिए, 125 कर दीजिए, और अपने हिसाब से इसको एडजस्ट कर लीजिए, इसको 120 भी कर सकते हो, आपकी मर्जी, ठीक है। अपने हिसाब से इसको क्या करना है, एडजस्ट करना है काम करने के लिए।
अब हम लोग क्या करते हैं, इसका बैकग्राउंड कलर दे सकते हैं। तो चलिए बैकग्राउंड कलर देते हैं हम लोग, यहाँ पे देते हैं बैकग्राउंड कोलन और कलर कोड ब्लैक है, तो बेसिकली मैं यूज कर रहा हूँ थ्री थ्री थ्री, आप ब्लैक यूज कर सकते हो। मैं हल्का सा इस तरीके का रख रहा हूँ, ठीक है। इसकी पैडिंग कुछ दे देते हैं, ध्यान से देखिए पैडिंग, तो इसकी पैडिंग दे देते हैं। पैडिंग मैं रखता हूँ पंद्रह पिक्सल, आपकी मर्जी, आप जितना रखना चाहें। तो आप देखोगे पंद्रह पिक्सल हो गया, परफेक्ट है, फिफ्टीन पिक्सल। नेक्स्ट, अब ध्यान से देखिए इसका कलर व्हाइट दे देते हैं, तो आप दे सकते हो कलर कोलन व्हाइट, आपकी मर्जी, ठीक है। तो देखोगे टेक्स्ट व्हाइट हो गया। इसको सेंटर पे करने के लिए आप टेक्स्ट अलाइन यूज कर सकते हो, टेक्स्ट अलाइन, और इसको आप सेंटर कर सकते हो। टेक्स्ट अलाइन से क्या हो जाएगा, सेंटर हो जाएगा। ये सारी चीजें टोटली डिपेंड करती है आप पे, इसकी विड्थ, इसकी हाइट, ये सारी चीज क्या रखना चाह रहे हो। कुछ इंपॉर्टेंट और चीजें करूंगा, देखिए मैं जेड इंडेक्स बढ़ाऊंगा, इंक्रीज करूंगा वन, जिससे कि ये टॉप पे रहे, मतलब जब लेयर बनेगी तो ये सबसे टॉप पे रहे। इसी, इसी तरह आप जेड इंडेक्स और भी बढ़ा सकते हो, कोई इशू नहीं है, ठीक है। अब इसकी फॉन्ट साइज भी आप एडजस्ट कर सकते हो, आपकी मर्जी। फॉन्ट साइज ये पूरी टोटल डिजाइनिंग आप पे है, तो इसकी फॉन्ट साइज 18 पिक्सल रख देता हूँ, 15 पिक्सल नहीं 18 पिक्सल, ठीक है, 18 पिक्सल टोटली डिपेंड करता है आप पे। तो आप देखोगे इसकी फॉन्ट साइज भी बड़ी हो गई। अब ध्यान से देखिए लास्ट लास्ट चीज, इसकी विजिबिलिटी क्या कर देते हैं हम लोग, ऑफ कर देते हैं, तो विजिबिलिटी हिडन कर देंगे तो ये दिखेगा नहीं यहाँ पे। बाय डिफॉल्ट ये हिडन है, बाय डिफॉल्ट क्या है, ये हिडन है। अब ध्यान से देखिए मैं क्या करता हूँ, एक क्लास और क्रिएट करता हूँ जो इस पे ऐड करूंगा, ठीक है, उस पे ऐड करूंगा। देखिए कैसे, देखिए मैं क्या करता हूँ, एक क्लास ऐसे करूंगा, टोस्ट, मैं करूंगा एक क्लास टोस्ट जिसका टोस्ट टोस्ट हो, साथ ही साथ में कुछ डिस्प्ले, डिस्प्ले उसका css कुछ और लिखते हैं, मतलब इस वाली आईडी पे, इस वाली पे जब हम लोग डिस्प्ले क्लास भी लगा देंगे उस बार क्या हो जाएगा, विजिबिलिटी हिडन हो जाएगी, visibility sorry visibility visibility visible हो जाएगी, ठीक है, ठीक है। तो हम लोग इस डिस्प्ले को ऐड करके देखते हैं यहाँ पे। तो बेसिकली टोस्ट ये आईडी आपकी और डिस्प्ले क्लास है, तो इस क्लास को यहाँ पे लगाते हैं तो हम लिखेंगे क्लास डिस्प्ले, क्लास डिस्प्ले। जैसे ही आप क्लास डिस्प्ले करोगे देखोगे क्लास डिस्प्ले हो गया, दैट मीन्स ये परफेक्ट चल रहा है। अब हम लोग क्या करेंगे, इस क्लास को बाय डिफॉल्ट तो नहीं लगाएंगे, बट हम लोग jQuery की हेल्प से इस क्लास को बाय डिफॉल्ट पहले तो हम लोग ऑफ करके रखेंगे, दैट मीन्स इस क्लास को रिमूव करके रखेंगे, ठीक है, इस क्लास को हम लोग रिमूव करके रखेंगे। उसके बाद हम लोग क्या करेंगे, इस क्लास को jQuery की हेल्प से इस पे पुट करेंगे, दैट मीन्स लगाएंगे। जैसे ही jQuery की हेल्प से लगाएंगे ये क्लास हमारी डिस्प्ले होने लगेगी। देखते हैं जरा, हम लोग देखते हैं भाई। तो हम लोग jQuery यूज करने वाले हैं, javascript नहीं यूज करेंगे। तो हम लोग आ जाएंगे यहाँ पे jQuery का सीडीएन उठा लेंगे, jQuery CDN, jQuery CDN। तो यहाँ पे आके हम लोग jQuery का सिंपल सीडीएन ले लेते हैं, क्योंकि jQuery यूज करना बहुत ईजी है। मैनीफाइड वर्जन पे चलते हैं, सिंपली इसको यहाँ से कॉपी कर लेते हैं और आके अपने और मोस्टली कोई भी प्रोजेक्ट है तो आप jQuery यूज़ करते ही करते हो, तो इसीलिए jQuery यूज़ करो, परफेक्ट है। आप सिंपली एक बटन बना लेते हैं हम लोग यहाँ पे, देखिए हम लोग यहाँ पे एक बटन बना लेते हैं और बटन रख देते हैं यहाँ पे, ऐसे सिंपल इसका कुछ रख देते हैं click me, click click me, ठीक है। तो आप देखोगे एक बटन बन जाएगी यहाँ पे, ये देखोगे एक बटन बन जाएगी। अब हम लोग चाहते हैं इस पे मैं क्लिक करूं, जैसे ही इस पे क्लिक करूं हमारी ये वाली जो क्लास है डिस्प्ले, डिस्प्ले वाली क्लास हमारे इस वाले एलिमेंट पे अप्लाई हो जाए। तो कैसे करेंगे, देखिए मैं यहाँ पे एक फंक्शन कॉल करूंगा ऑन क्लिक, और मैं क्या करूंगा, मैं लिखूंगा यहाँ पे सो टोस्ट। ये फंक्शन अभी हम लोग क्रिएट कर रहे हैं सो टोस्ट, ठीक है। ये फंक्शन क्रिएट कर रहे हैं, कैसे क्रिएट करना है आपको सिंपली एक स्क्रिप्ट टैग और लगाना है और इसके अंदर आपको jQuery का, सॉरी javascript का एक फंक्शन क्रिएट करना है सो टोस्ट। देखिएगा कैसे फंक्शन आप क्रिएट कर सकते हो। सिंपली आप लिख सकते हो यहाँ पे फंक्शन और आप so toast, simply function create हो गया। आप एरो फंक्शन भी यूज कर सकते हो, कोई इशू नहीं, एरो फंक्शन से भी काम हो जाएगा, बट यहाँ पे सिंपल फंक्शन से भी काम हो जाएगा, इतना कुछ जरूरी नहीं है एरो फंक्शन यूज करना। बट प्रोजेक्ट में यूज कर रहे हो, थोड़ा अच्छी कोडिंग करनी है तो आप एरो फंक्शन यूज कर सकते हो। और सिंपली मुझे क्या करना है, अपने इस कोड में एक काम करना है, इस वाले एलिमेंट में क्लास, इस वाले एलिमेंट में क्लास ऐड करना है। कौन सा क्लास है भाई, वो है डिस्प्ले, ठीक है। कैसे ऐड करते हैं देखिए, मैं क्या करूंगा, मैं सबसे पहले टारगेट करूंगा अपने टोस्ट को, तो मैं लिखूंगा यहाँ पे टोस्ट की आईडी, ठीक है, टोस्ट की आईडी डॉट, यहाँ पे एक फंक्शन है ऐड क्लास, और मैं यहाँ पे अपना डिस्प्ले वाला क्लास ऐड कर दूंगा, तो लिखूंगा डिस्प्ले, दैट्स इट. अब जैसे ही आप क्लिक करोगे फंक्शन कॉल होगा और ये इस डिस्प्ले को इसके क्लास में ऐड कर देगा। जैसे ही ऐड करेगा इसकी प्रॉपर्टीज दैट मीन विजिबिलिटी क्या हो जाएगी, विजिबल हो जाएगी उसकी। और मैं क्या करूंगा थोड़ी देर बाद, तो हम एक फंक्शन यहाँ पे लगाएंगे सेट टाइम आउट, ठीक है। ये दो चीज लेता है, एक लेता है फंक्शन और एक लेता है टाइम। इतने टाइम के बाद इस फंक्शन को कॉल करेगा, इतने टाइम के पास। तो देखिए सबसे पहले दो पैरामीटर पास करने हैं, इसको थोड़ा सा मैं जूम कर लेता हूं। तो यहाँ पे आपको टाइम पास करना है, तो मैं कहूंगा भाई दो सेकंड के बाद, तो बेसिकली मुझे देना था मिली सेकेंड, तो मैंने 2000 मिली सेकेंड दे दिया। इसका मतलब दो सेकेंड के बाद इसको एक फंक्शन कॉल करना है, ये वाला फंक्शन जो कि मैं एरो फंक्शन पास कर रहा हूं, ठीक है। एरो फंक्शन ये परफेक्ट है। अब एरो फंक्शन कॉल होगा तो एरो फंक्शन क्या करेगा, या एरो फंक्शन नहीं, आप नॉर्मल फंक्शन भी यूज कर सकते हो। ये सिंपली ये इस डिस्प्ले वाले क्लास को रिमूव कर देगा। कैसे रिमूव करेगा, एग्जैक्टली वही कोड है। आप फिर से टारगेट कर सकते हो अपने टोस्ट वाले डिव को और सिंपली यहां यूज कर सकते हो रिमूव क्लास और अपनी सिर्फ फिर से क्लास पास कर सकते हो डिस्प्ले, दैट्स इट. ये क्या करेगा, पहले तो ये फंक्शन ऐड करेगा डिस्प्ले क्लास, बट उसके दो सेकंड के बाद ये, ये वाला फंक्शन जो अंदर वाला फंक्शन है ये डिस्प्ले क्लास को रिमूव कर देगा, दैट्स इट. दो सेकंड के बाद वो वाली फिर से हाइड हो जाएगी। चलिए देखते हैं, तो हम लोग आएंगे और हम लोग क्लिक मी पे क्लिक करेंगे तो आप देखोगे टोस्ट आ गया और दो सेकंड बाद टोस्ट गायब हो गया। फिर से देखिए टोस्ट आ गया, दो सेकंड बाद टोस्ट गायब हो गया, परफेक्ट है। टोस्ट आ गया, दो सेकंड बाद टोस्ट गायब हो गया।
इसका मतलब सारी चीज़ें परफेक्ट हो रही हैं, बस हमें थोड़ा सा एनिमेशन ऐड करना है। तो एनिमेशन देखते हैं कैसे ऐड करते हैं। तो सबसे पहले एनिमेशन आएंगे, css में क्रिएट करेंगे, एक एनिमेशन क्रिएट करेंगे। एनिमेशन सबसे पहले एक फेड इन का एनिमेशन क्रिएट करेंगे, एक फेड आउट का एनिमेशन क्रिएट करेंगे, जिससे आए फिर जाए, आए फिर जाए। तो हम लोग क्या करेंगे, हम लोग सबसे पहले एनिमेशन को क्रिएट करने के लिए क्या लिखते हैं, एट द रेट की फ्रेम्स, ठीक है, एट द रेट की फ्रेम्स। और पहला जो की फ्रेम है वो लिखूंगा फेड इन, ठीक है, फेड इन मतलब हमें फेड इन करना है, ठीक है, फेड इन करना है। अब फेड इन कैसे करेंगे सारी चीज मैं आपको दिखा रहा हूं, ठीक है, कैसे करेंगे। देखिए आपको दो पैरामीटर इसके अंदर, दो चीज इसके अंदर भी लिखनी है, फ्रॉम, फ्रॉम मतलब कहां से शुरू करना है, ठीक है, और टू, टू कहां तक जाना है। तो फेड इन करने के लिए देखिए मैं क्या करूंगा, बॉटम, देखिए मैं क्या लिखूंगा, बॉटम जीरो से स्टार्ट करना आपको, ठीक है, और जाना कहां तक है, ध्यान से देखिए, जाना, जा, जाना आपको कहां तक है, टू में लिखिए, तो हम लिखेंगे बॉटम, बॉटम जाना आपको 30 पिक्सल तक है। तो ये जीरो से स्टार्ट करेगा, 30 पिक्सल तक जाएगा। और ओपेसिटी कहां से शुरू होगी, ओपेसिटी जीरो से शुरू होगी और जाएगी कहां तक भाई, देखिए ओपेसिटी आपकी जाएगी 1 तक, ठीक है, परफेक्ट है। तो फेड इन के लिए बन गया। इसी तरह फेड आउट के लिए बना लेते हैं, जस्ट इसका रिवर्स। तो हम क्या करते हैं, सिंपली लिख देते हैं एट द रेट की फ्रेम्स और यहाँ पे फिर से फ्रॉम, और फ्रॉम के बाद एक और लिख देते हैं टू, कहाँ से कहाँ तक आपका एनिमेशन जाएगा, तो टू लिख देते हैं, दैट्स इट, टू कर देते हैं। अब ध्यान से देखिए इसमें भी आपको कहाँ से कहाँ तक ले जाना है, इसमें इसका जस्ट उल्टा, तो इस ये जाएगा हमारा 30 से यहां तक, देखिए जीरो तक जाएगा, ठीक है। तो हम लोग क्या करते हैं, इसको जीरो कर देते हैं, ठीक है, ओपेसिटी भी जीरो कर देते हैं, दैट्स इट। अब देखिए यहाँ पे नाम भूल गए तो हम लिखेंगे फेड आउट, ठीक है। तो दो एनिमेशन हमारे बन गए, एक फेड आउट बन गया और एक फेड इन बन गया। अब इन दोनों एनिमेशन को सिंपली हमें क्या करना है, हमें अप्लाई करना है। जब अप्लाई करना है, जब डिस्प्ले क्लास ऐड होगी, दैट मीन्स यहाँ पे। तो देखिए कैसे अप्लाई करेंगे, सिंपली आप देखते जाइए, ठीक है। हम लिखेंगे यहाँ पे, ठीक है, एनिमेशन, एनिमेशन, और एनिमेशन में सबसे पहले आपको कौन सा एनिमेशन अप्लाई करना है, तो मैं लिखूंगा फेड इन, फेड इन, ठीक है, एक second, fade in animation apply करना है, ठीक है। ध्यान से देखिए फेड इन एनिमेशन कितने सेकंड तक चलेगा, तो मैं कहूंगा 0.5 सेकंड तक, 0.0.5 सेकंड तक चलेगा, कॉमा। उसके बाद मैं एनिमेशन अप्लाई कर दूंगा फेड आउट, एनिमेशन अप्लाई कर दूंगा फेड आउट, ठीक है। और ये भी चलेगा कितनी देर तक के लिए, तो मैंने दोनों अपने दोनों एनिमेशन से यहाँ पे अप्लाई कर दिए। ये एनिमेशन बेसिकली अप्लाई हो गया। इसको पहले टेस्ट करते हैं, फिर मैं समझाता हूँ। फिर आप इसका प्रीफिक्स क्रोम के लिए वेबकिट एनिमेशन वगैरह भी लिख सकते हो, आपकी मर्जी, ठीक है। और अगर आपको ये चीज़ नहीं समझ में आई तो आप गूगल जाके सर्च कर सकते हो एनिमेशन प्रॉपर्टी। आप चलिए गूगल पे सर्च करते हैं, ठीक है। यहाँ पे आते हैं और यहाँ पे हम लोग सर्च कर लेते हैं एनिमेशन प्रॉपर्टी css, ठीक है, एनिमेशन प्रॉपर्टी इन css। तो आप सारी चीजें यहाँ से भी देख सकते हो, डब्ल्यू थ्री स्कूल से भी देख सकते हो। यहाँ पे सिंपली देखोगे तो आपको देखिए यहाँ पे सारी प्रॉपर्टीज पास कर सकते हो, animation name, animation duration, animation timing function, animation delay, ये सारी चीज आप पास कर सकते हो जैसे इन्होंने यहाँ पे पास करके रखा है, ठीक है। तो ये सारी चीज अप्लाई कर सकते हो। हम लोग आते हैं अपने, देखते हैं। तो अगर मैं क्लिक करूं तो आप देखोगे, ठीक है, थोड़ा सा गड़बड़ हो रहा है, ठीक है, देखोगे एनिमेट, एनिमेट, ठीक है, नीचे से ऊपर जा रहा है। तो देखते हैं क्या इशू आ गया हम लोग का, ठीक है, देखते हैं क्या इशू आ गया। आ जाते हैं अपने कोड में और यहाँ पे देखते हैं, ठीक है। तो एक बार क्रॉस वेरीफाई करते हैं हम लोग। नीचे एनिमेशन जो चलाना हमें फेड इन पॉइंट फाइव सेकेंड्स, ठीक है, और इसको भी पॉइंट फाइव सेकेंड्स कर देते हैं। और हम लोग क्या करते हैं, सिंपली परफेक्ट है। तो आप देख पाओगे ये मतलब है कितना टाइम लेगा, कितना टाइम लेगा आपका एनिमेशन। और तो पॉइंट फाइव सेकेंड का टाइम ले रहा है एनिमेशन को होने में। तो ये एनिमेशन इतने देर में चल रहा है, ये एनिमेशन इतने देर में चल रहा है। देखो आप क्या, तो मोस्टली आपको समझ में आ गया होगा कि ये सारी चीजें कैसे बन रही हैं। अब आप क्या कर सकते हो, इसको यूज कर सकते हो अपनी वेबसाइट में, अपने प्रोजेक्ट में काम करने के लिए। तो मोस्टली मुझे लगता है आप चीजें आपको आप समझ गए होगे और इस तरीके से काम कर सकते हो। इस पे आप थोड़ा सा शैडो भी लगा सकते हो। चलिए हम लोग शैडो मारते हैं हल्का सा इस वाले पे, अपने टोस्ट पे। तो आप लिखिए यहाँ पे बॉक्स शैडो और यहाँ पे यूज करिए हल्का सा शैडो यूज करते हैं तो जीरो लिखेंगे, एक्स साइड से वाई साइड से जीरो पिक्सल, और ब्लर जो है वो मैं करूंगा हंड्रेड पिक्सल, और मैं यूज करूंगा कलर जो यूज करूंगा वो हल्का सा थ्री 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 या जीरो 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 यूज करता हूँ, ठीक है। और मैं क्या करता हूँ तो आप देखोगे हल्का सा ब्लर टाइप भी आ रहा है, ये देखिए हल्का सा चारों तरफ से इसका बॉक्स शेडो भी आ रहा है, ठीक है। आप रेडियस जो भी मर्जी वो कलर्स आप दे सकते हो, आपकी मर्जी। तो होपफुली आप टोस्ट बनाना सीख गए। इस वाले कंपोनेंट को आप क्या कर सकते हो, यूज कर सकते हो अपने वेबसाइट में, कहीं भी यूज कर सकते हो। हालांकि ऐसे कंपोनेंट्स आपको बहुत सारे मिल जाएंगे, jQuery के प्लगइन्स की हेल्प से मिल जाएंगे और बहुत सारे प्लगइन है, बट ये जो कंपोनेंट है ये कोड आपने खुद से किया है, तो यही जो कोड आप खुद से करोगे उसके बारे में सारी चीज आपको परफेक्टनेस पता होगी। अब आप क्या कर सकते हो, इसको ऐसा भी कर सकते हो, ये जो टेक्स्ट आ रहा है ना, ये टेक्स्ट आपने यहाँ पे लिख दिया है, बट आप चाहते हो कि जब मैं फंक्शन कॉल कर रहा हूं उस समय एक टेक्स्ट पास करूं, तो यहाँ पे आप फंक्शन में पास भी कर सकते हो दिस इज कस्टम टेक्स्ट, या आप ऐसे पास, पास कर सकते हो hello this is button text. तो अब आप जब आप शो टेक्स्ट कॉल करोगे तो एक पैरामीटर आपने दे दिया, तो इस पैरामीटर को आप यहाँ पे रिसीव कर लीजिए कंटेंट। अब आपको क्या करना है, इस कंटेंट को सेट करना है इसमें यहाँ पे। तो बहुत आसान है, सिंपली आप टारगेट करिए अपने डिफ को, देखिए आप टारगेट करिए अपने डिफ को ऐसे टोस्ट, टोस्ट डॉट, और यहाँ पे simply H T M L, H T M L में आप कंटेंट को सिंपली क्या कर दिए, पुट कर दीजिए, दैट्स इट. अब क्या होगा, कंटेंट भी चेंज हो जाएगा, देखिएगा हेलो दिस इज बटन. तो कहीं से भी कॉल करोगे तो कंटेंट आप पास कर सकते हो इस फंक्शन को। तो अब आप ये कंपोनेंट कहीं भी यूज कर सकते हो। इस फंक्शन, ये फंक्शन होना चाहिए आपके पास, ये डिव होनी चाहिए आपके पास, और ये css होनी चाहिए। तो होपफुली आपको वीडियो समझ में आया होगा। एक बार देखिए, दो बार देखिए, बट ये कंपोनेंट इंपॉर्टेंट है कोई मैसेज को देने के लिए। इसको कलरफुल कर सकते हो, आपकी मर्जी। सो इस वीडियो में इतना रखते हैं। अगर आपको वीडियो समझ में आए तो चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो को लाइक करिए। तब तक के लिए मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।